So hello everyone, Tata power का स्टॉक देख रहे हैं आप और आज इस शेयर में अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिल गई है। Three percent, three point two nine percent की तेज़ी इस शेयर में देखने को मिल गई है। सो, क्या इसमें ब्रेकआउट आ चुका है या नहीं, ये बताऊंगी मैं इस वीडियो में, और ये भी बताऊंगी क्या इसका सपोर्ट लेवल नज़र आ रहा है एंड क्या इसकी रेजिस्टेंस लेवल नज़र आ रही है। शॉर्ट टर्म पर्सपेक्टिव से एंड मिड टर्म पर्सपेक्टिव से कितने रिटर्न्स ये आपको दिला सकता है। ओके, इस वीडियो में बताएंगे। वैसे तो बेस्ट रहेगा टाटा के स्टॉक आप लोग लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से ही होल्ड रखिए। लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव में ये ज़्यादा अच्छे रिटर्न्स दिला सकते हैं rather than short term and mid term perspective. बाकी हम पहले रिटर्न्स चेक करने से पहले आप लोग हमारा whatsapp group ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक इन डिस्क्रिप्शन। यहाँ पर दिया था हमने शिल्पा मेडिकेयर का स्टॉक और आप देखेंगे इसके ऑल टारगेट डन हो चुके हैं। चलिए यहाँ पर हम पहले TATA power के अगर रिटर्न्स देखें सो फाइव डेज़ में भी आप देख रहे हैं, वैसे तो आज ही इसमें तेज़ी देखने को मिली है। वन मंथ में भी यहाँ पे सही रिटर्न्स दिए हैं इसने, nine ten percent almost positive returns. Past six month में ठीक ठाक रिटर्न्स हैं, ईयर टू डेट में भी सही रिटर्न्स हैं, thirty eight thirty nine percent. One year में भी बढ़िया रिटर्न्स हैं, seventy eight percent. Five years में भी रिटर्न्स इसने बढ़िया दिए हैं। कहाँ मतलब ये सिक्सटी टू रुपीज़ का था और अभी चल रहा है फोर हंड्रेड फिफ्टी एट रुपीज़ का। सो लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से वैसे ज़्यादा बढ़िया है स्टॉक, बाकी रिटर्न्स ये सही प्रोवाइड कर रहे हैं। चलिए हम डायरेक्टली चलते हैं चार्ट पर। सो मैंने आपको प्रीवियसली वीडियो में भी बताया था, अगर ये यहाँ पर फोर हंड्रेड फिफ्टी टू के अबाव सस्टेन करे सो फोर हंड्रेड सिक्सटी की रेजिस्टेंस आपको दिखा सकता है। देखेंगे आप फोर हंड्रेड सिक्सटी इसने मतलब ऑलमोस्ट टच करने ही वाला है। अभी चल रहा है ये फोर हंड्रेड फिफ्टी एट रुपीज़ का, फोर हंड्रेड फिफ्टी नाइन रुपीज़ के अराउंड। सो यहाँ पे अगर ये फोर हंड्रेड सिक्सटी के अबाव भी सस्टेन करता है, वैसे तो इसमें ब्रेकआउट आ चुका है, देखेंगे आप आज अगर ये फोर हंड्रेड फिफ्टी टू के अबाव ही क्लोजिंग देता है सो आप लोग कल यहाँ पर तब फ्रेश एंट्री ले सकते हैं। आज तो मत ही लीजिए क्योंकि प्राइस हाई चल गए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर तब आप लोग फ्रेश एंट्री ले सकते हैं फोर हंड्रेड फिफ्टी फोर या फोर हंड्रेड फिफ्टी फाइव के अराउंड। बाकी यहाँ पे फोर हंड्रेड सेवेंटी का लेवल आपको ये शॉर्ट टर्म पर्सपेक्टिव से दिखा सकता है, और अगर ये फोर हंड्रेड सेवेंटी वन सेवेंटी के अबाव सस्टेन करता है तो तब यहाँ पर ज़्यादा अच्छा टारगेट ही मिड टर्म पर्सपेक्टिव से ओपन हो सकता है। मिड टर्म पर्सपेक्टिव से ही आपको फाइव हंड्रेड एंड फाइव हंड्रेड फिफ्टी, फाइव हंड्रेड ट्वेंटी के अबाव यहाँ पर ये जाता हुआ दिख सकता है। फाइव हंड्रेड ट्वेंटी एंड फाइव हंड्रेड फिफ्टी प्लस यहाँ पर ये जाता हुआ दिख सकता है for mid term perspective. So अपने रिस्क में बने रहिए। वैसे तो शेयर बढ़िया है, लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से ज़्यादा बढ़िया है, बट कई लोग शॉर्ट टर्म पर्सपेक्टिव से होंगे। सो कुछ क्वांटिटी आप लोग चाहें तो बुक कर सकते हैं। बाकी फोर हंड्रेड सेवेंटी का लेवल ये आपको दिखा सकता है in short term perspective. And I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी, समझ आई होगी। Thanks for watching this video.